अमस्कार दोस्तों मैं बीरु सुकला आप सबका भाई अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वाथ करता हूँ जैसा कि दोस्तों मैं सूचना मिली है कि सुल्तानपुर से तकरिवन 20 किलो मीटर की दूरी पर पठानेपुर गां में कोई स्नेक देखा गया है यहां पर हमाए हूँ देखते हैं कौन से स्नेक है फिर उसे बाहर निकालते हैं आई ये इस तरफ हो भाई जोस्तों देख सकते हैं इसां पर दिख रहा है ए घोड़ा पच्छार साफ है इस यहां दिखा पर दोस्तों देख सकते हैं हमका के देख सकते हैं है दोस्तों घोड़ा पच्छार बैठा है इसे बश्यासार हिसे धामर भी दिए गोराई भी थे वी काय थे हैं अब इसे घट्लार के निकालते हैं डिया vet mains लिया कि दो से यहां कि दारा से बढ़ गया अब एक राक्ति निकालते हैं मार दिये हैं दोस साब जखमी हो चुका है सापहों को मैं तो tääही कहूँगा किसाप इनका भी रहना जरूरी है साफ नहीं मारे अगर साफ निकले अब सूच नहीं ते इसके लिए नमबर चल रहा है भाई कमेंट भी है आप कोई भी समस्या हो सुने बताना हुआ है जक्मी कर दिये हैं बहुत बलती है दोस्तों अब इसे हम कैच करते हैं पकड़ते हैं बाहर ले चलते हैं सुरची जंगल में इसे छोड़ देंगी भाई आप लोग पीछे हट जाओ आप लोग पीछे हट जाओ आप लोग बहुत गलत किये जो साप को मार दिये हैं सापो को मारना नहीं चाहिए अब भाई आप लोग बहुत गलत किये साप को जक्मी कर दिया हमें पता होता कि साप को जक्मी कर दिया कर दिया हमें करें तो बहुत ही लंबे होते हैं दोस्तों आज मैं अपने इस्टिक छड़े को भी भूल गया हूं सादे हाथ हूं तब ही मैं इसको बचाओंगा और पकड़ूंगा कर दोस्तों कितना लंबा है इसे जक्मी कर दिये हैं ताब को पकड़े रानी चला जाता है बड़ा हीचे रह आपने वरिया अब रख को उत्व होता है क्योंकि सापों से हमें लगाओ हे राख की रह बूंगा है जांसला यह दोस्तों हमें उत्व दोस्तों कि अपर थे में आपूनगा देख सकते है दोस्तों इतना लंबा साफ है, इतना लंबा साफ है, वह बहुंदा पोड़ा पूला ठारी बढालफ है, अधर बड़ा है। ठीक है दोस्तो इसे अब हम पकड़ लिए हैं अब इसे हम बाहर ले चलते हैं सुरजशित जंगल में छोड़ देंगे बाकी मालिक चाहे तो बच जाए तो ठीक है नहीं तो दोस्तो अब इसका बचना तो मुस्किल ही है बाकी उपर वाला जाने ठीक है दोस्तो अब इसे हम कैच करते हैं ठीक है दोस्तो देख सकते हैं कितना लंबा साफ है आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग सापो को ना मारें क्योंकि अगर साप आप मार देते हैं हंदे हैं हमें बहुत दुख होता है अगर साप निकले हमारा नंबर चल रहा है रहा है अप हमें सुचना दे मैं जहां को हो पहूंचूंगा सापों को बचाऊंगा हमारा मेन उद्दे से ही है कि आप लोग सापों को ना मारें, मुझे बताएं, मैं मौके पर पहुंचूंगा, दोस्तों जहां तक हो सकेगा, मैं और सापों को पकड़ूंगा, दोस्तों दैसा कि यह धामर साप है, हमारे आपकी गाउम इसे घोड़ा पच्छार भी कहते हैं, दोस्तों इन में जहर नहीं होता है, मगर तब ही लोग साप समझ की से मार देते हैं, इन में बिलकुर जहर नहीं होता है, आप लोग अगर इस साप काट ले घोड़ा पच्छार, तो आप लोग डरिये मत, इन से कुछ नहीं होता है, इन में बिलकुर जहर नहीं होता है, फि ज़ेख सकते हैं दोस्तों इतना बड़ा साप खाए है अब भॉड़ा है अब नहीं आप ना रहें क्योंकि अगर जारफूक के चक्कर में आप रहेंगे जिंदगी चलेज़ेगा आपको साप काड़ ले तो सिधा जिला हस्पिटाली जाईए क्योंकि आपकी जान सिर्फ सुने है कि कोई जड़ी पिलाता है और सुरच्छित ले चलके जंगल में छोड़ देंगे तो इसे भंपाइक कर दिये हैं दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो सस्क्राइब करो कमेंट करो शेयर करो और सापों से भी कोई भी समस्या हो तो आप हमें इसके रिन पर चल रहे नंबर पर सुचना देजिए और हमें काल करें हमें बताईए मजहां तक होगा दोस्तों पहुंचेंगा और साफों को बचाऊंगा नमस्कार